का भाव नौ महीने में सबसे ज्यादा हो गया है और आप देखिए कि चार महीने में कीमतें पंद्रह परसेंट तक बढ़ गई हैं। इंडस्ट्री की डिमांड है कि जल्द से जल्द सरकार ओपन मार्केट सेल यहां पर चालू करे। आ, तो गोयल साहब बहुत स्वागत है आपका। आप बताएं सर, आ, मतलब क्या ये जो ओपन मार्केट सेल की डिमांड आप लोगों की तरफ से हो रही है, अगर ये हो जाएगा तो क्या गेहूं के दाम कुछ नरम होंगे?
तो बिल्कुल नरम होंगे, पर वो डिपेंड करेगा किस मात्रा में दे रही है सरकार, किस भाव पे दे रही है, और वेदर जो है ऑल ओवर इंडिया जो है बराबर हर जगह अवेलेबिलिटी इंश्योर कर रही है तो जरूर जो है, क्योंकि आज की तारीख में देखिए ना, सरकार ने जो है स्टॉक लिमिट लगा रखी है। स्टॉक लिमिट इसलिए लगाई है क्योंकि सरकार को अंदाजा है कि इस साल जो है गेहूं की फसल कम है, अपने जो उत्पादन है उससे जो है साल निकल नहीं पाएगा, तो वो जो कमी है बाजारों की वो कोई तो पूरा करेगा, या तो इंपोर्ट से पूरा होगा या जो है सरकार जो अपना बफर स्टॉक है या अपना जो एक्स्ट्रा स्टॉक है उसमें से बाजार में डालेगी। तो ये अभी दो महीने से इंतजार चल रहा है और जैसे जैसे विलंब डिले हो रहा है सरकार की तरफ से, वैसे वैसे जो है बाजार जो है नर्वस हो, होके तेजी की ओर घूम रहा है।
तो आप कह रहे हैं कि मात्रा और प्राइस क्या होगा ये तय करेगा कि गेहूं के दाम कम होंगे या नहीं होंगे। आप बताइए सर, आपको कितनी क्वांटिटी चाहिए और किस प्राइस पे चाहिए?
नहीं देखिए, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तो क्वांटिटी है। अगर जो है किसी मिल वाले को 100, 200 टन, 300 टन हफ्ते का दिया जाए तो जरूर जो है उसका ज्यादा कोई असर नहीं होगा। कम से कम हजार टन प्रति हफ्ता हर मिल को मिले या जो है सात आठ सौ टन मिले तो जाके जो है बाजार का जो है रुख बदलेगा। और अगर बाजार को पता चल जाए कि मिलों की रिक्वायरमेंट सरकार द्वारा पूरी नहीं होने वाली, तो हो सकता है बाजार जो है फिर ना रुके और फिर जो है वापस स्पीड में आ जाए बाजार।
किस पे चाहिए सर आप लोगों को ओपन मार्केट सेल?
हाँ जी,
प्राइस क्या चाहिए आपको सर, किस प्राइस पे आपको चाहिए ओपन मार्केट में गेहूं?
देखिए प्राइस तो आज की तारीख में खुले बाजार में दिल्ली जो है अट्ठाईस सौ पार कर गया है, जैसे आपने कहा।
हम्म।
कोई भी रीजनेबल दाम हो, वो दाम जो है वो सरकार तय करे। अगर जो है वो करंट मार्केट रेट के आसपास हो तो बाजार यहाँ पर रुक जाएगा, अगर करंट मार्केट रेट से काफी नीचे हो तो बाजार नीचे की तरफ मोड़ मुड़ जाएगा।
हम्म।
तो जो है वो सरकार के ऊपर डिपेंड करेगा।
तो सर आप ये कह रहे हैं कि ये दाम आगे घटेंगे या बढ़ेंगे ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि सरकार आ, कितनी सेल करती है और किस प्राइस पे करती है, उसी पे डिपेंड है सर।
बिल्कुल।
अच्छा, तो फिर भी आपका आकलन क्या है, त्योहारों पे आटा गीला या नहीं?
नहीं देखिए, ऐसा है अभी ये जो चीज है आ, इसको कहना मुश्किल है क्योंकि सरकार ने कहा कि त्योहार से पहले जो है हम ओएमएसएस खोल देंगे और ज्यादातर हर साल सरकार जो है त्योहारों को मद्देनजर रखते हुए हमेशा जो है कोई ना कोई इंटरवेंशन स्कीम लेके आती है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे पूरी उम्मीद है कि सरकार जो अब जैसे जन्माष्टमी से जो है और या राखी से ही शुरू हो जाता है वैसे तो त्योहार, लेकिन बम्बई में जैसे जन्माष्टमी और गणपति से जो है त्योहारों त्योहारों का सीजन स्टार्ट हो जाता है, तो मुझे उम्मीद है कि जो जल्द से जल्द अभी सरकार जो है रिलीज करेगी।
अच्छा ठीक है, तो आपको उम्मीद है कि जल्द से जल्द सरकार रिलीज करेगी और उसी पर मार्केट का मूड माहौल डिपेंड करेगा। बहुत शुक्रिया गोयल साहब आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, गेहूं पर यह बात रखने के लिए। अट्ठाईस सौ रुपए प्रति क्विंटल दाम हो गए हैं गेहूं के, चौबीस सौ रुपए से बढ़ के, तो निश्चित तौर पर सरकार इसके ऊपर कुछ न कुछ कदम जल्द उठाएगी, ये उम्मीद की जानी चाहिए।